Good morning dear student. Today's topic is glycolysis. Glycolysis sugar के स्प्लिटिंग की प्रोसेस जो प्लांट के अंदर रेस्पिरेशन के अंदर चलती है, इसके अंदर हम पढ़ेंगे। The term glycolysis has oriented from the Greek word. इसका ओरिएंटेशन कहाँ है? ग्रीक वर्ड है और जिसमें ग्लाइकोस शुगर के लिए यूज होता है और लाइसिस स्प्लिटिंग के लिए, यानी कि ग्लूको शुगर के स्प्लिट होने की जो प्रोसेस है उसे glycolysis बोला जाता है। The scheme of glycolysis was given by Gustav Embden, Otto Meyerhof and J Parnas. ये थ्री डिफरेंट साइंटिस्ट थे जिन्होंने क्या दिया था, glycolysis की स्कीम को डिस्क्राइब करने का काम किया था। And if often referred to as the EMP pathway, और क्या बताया था इसको एक ईएमपी पाथवे के रूप में डिस्क्राइब किया था। एन एरोबिक ऑर्गेनिज्म, ऐसा और ऑर्गेनिज्म जो क्या है एनएरोबिक है, जो विदाउट ऑक्सीजन के क्या करता है, रेस्पिरेशन करता है। It is only process in respiration. तो उन सब में जो रेस्पिरेशन की प्रोसेस चलती है वो किस प्रोसेस के द्वारा चलती है, glycolysis पाथवे के द्वारा। Glycolysis occur in the cytoplasm of the cell and in present and is present in all living organism. Cytoplasm के अंदर जो प्रोसेस चलती है डाइजेशन की, वहाँ पर glycolysis की प्रोसेस देखने को मिलती है। In this process glucose undergo partial oxidation to form two molecules of pyruvic acid. क्या होता है, ग्लूकोज सबसे पहले अंडरगो होता है, पार्शियली वो ऑक्सीडाइज होता है और क्या बनाता है, दो मॉलिक्यूल पायरुविक एसिड के बनाता है। In plant this glucose is derived from sucrose. और ग्लूकोज कहाँ से मिलता है, ग्लूकोज सुक्रोज से डिराइव किया जाता है, which is the end product of photosynthesis और फ्रॉम फ्रॉम स्टोरेज कार्बोहाइड्रेट। तो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस का जो लास्ट प्रोडक्ट होता है सुक्रोज, उससे उससे ही क्या मिलता है, ग्लूकोज मिलता है। और ग्लूकोज का रेस्पिरेशन के दौरान क्या होता है, पार्शली ऑक्सीडेशन होता है और दो मॉलिक्यूल पायरुविक एसिड के फॉर्म होते हैं। ठीक है, Sucrose is converted into glucose and fructose by the enzyme invertase. सबसे पहले क्या होता है, सुक्रोज जो है वो इन्वर्टेज एंजाइम की हेल्प से ग्लूकोज और फ्रक्टोज में कन्वर्ट होता है। And these two monosaccharide readily enter the glycolytic pathway. और ये दोनों मॉलिक्यूल कहाँ एंटर करते हैं, ग्लाइकोलिटिक पाथवे के अंदर एंटर करते हैं। Glucose and fructose are phosphorylated to give rise to glucose six biphosphate. सबसे पहले क्या किया जाता है, एटीपी की प्रेजेंस में इनको फॉस्फोरिलाइज करने का काम किया जाता है। इनको ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट किया जाता है by the activity of enzyme hexokinase. इसकी हेल्प से हेक्सोकाइनेज है एंजाइम की हेल्प से एटीपी की प्रेजेंस में ये प्रोसेस कंप्लीट होती है। This phosphorylated form of glucose then isomerase to produce fructose six biphosphate. और इसके बाद क्या किया जाता है, इसका आइसोमर तैयार किया जाता है जहाँ पर ग्लूकोज ऐसे ही सॉरी फ्रक्टोज का फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बनाया जाता है, ठीक है। जैसे ग्लूकोज का ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनाया वैसे ही फ्रक्टोज का भी फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बनता है। Subsequent step of metabolism of glucose and fructose are same, क्योंकि क्या होता है जो मेटाबॉलिक पाथवे होता है फ्रक्टोज और ग्लूकोज का वो लगभग क्या होता है, सेम होता है। The various step of glycolysis are depicted in chapter figure 14.1 और ये 14.1 में आपको यहाँ पर इसकी पूरी प्रोसेस दी गई है कि कैसे दो मॉलिक्यूल पायरुविक एसिड के फॉर्म होते हैं। In glycolysis, a chain of 10 reactions under the control of different enzymes takes place to produce pyruvate from glucose. While studying the step of glycolysis, please note the step at uh, which uh, utilization or synthesis of ATP or NADPH plus H takes place. तो कहाँ पर एटीपी का सिंथेसिस हो रहा है इन डिफरेंट के अंदर और कहाँ पर एनएडीपीएच का फॉर्मेशन हो रहा है, इस चीज़ को भी आपने नोट डाउन करना है। ATP is utilize at two steps. सबसे पहले वाले स्टेप में एटीपी का यूज़ होता है क्योंकि यहाँ पर फॉस्फोरिलेशन करना है। First step in the conversion of glucose into glucose six phosphate and second in the conversion of fructose six phosphate to fructose one six bis phosphate.
The fructose 1,6 bisphosphate is split into dihydroxy acetone phosphate and 3-phosphoglycerate glyceraldehyde. We find that there is one step where NADPH plus H plus formed from NADH. This is when 3-phosphori um, glyceraldehyde is converted into 1,3-bisphosphate, uh, sorry 1,3-bisphosphoglycerate. Two redox uh, equis, uh, equi equivalents are removed in the form of two hydrogen atoms from PGAL to <sighs> transport the molecule of NADH plus. Uh, PGAL is oxidized and with inorganic phosphate to get converted into BPGA. तो ये पूरी प्रोसेस यहाँ पर आपको दी गई है। देखते हैं क्या होता है। सबसे पहले ग्लूकोज जो है वो एटीपी की हेल्प से क्या होता है, फॉस्फोरिलेट होता है, ग्लूकोज सिक्स बाईफॉस्फेट में कन्वर्ट होता है। उसके बाद फ्रुक्टो फ्रक्टोज भी किसमें कन्वर्ट होता है, फ्रक्टोज सिक्स बिस फॉस्फेट में कन्वर्ट होता है। यहाँ पर भी एक मॉलिक्यूल ऑफ एटीपी एडीपी में कन्वर्ट होता है, यानी कि फॉस्फोरस का यूज यहाँ पर किया जाता है प्रोसेस के अंदर। और दोबारा से ये कन्वर्ट हो जाता है फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट में। उसके बाद ये ट्रायोस फास्फेट में कन्वर्ट होता है, जिसका नाम है ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट। और यहाँ पर एनएडी से एनएडी एच और एच प्लस आयन का फॉर्मेशन होता है। और क्या बनता है यहाँ पर, ट्रायोस बिस फॉस्फेट, यानी कि one three bis phosphate glyceric sorry bis phosphoglyceric acid का फॉर्मेशन होता है। ये थ्री कार्बन वाला मॉलिक्यूल है। इससे पहले जो बना था ट्रायोस बिस फॉस्फेट, ट्रायोस फॉस्फेट, वो भी कैसा मॉलिक्यूल है, वो भी थ्री कार्बन वाला मॉलिक्यूल है। इसके बाद ये एडीपी की हेल्प से यहाँ पर एटीपी का सिंथेसिस होता है और साथ में क्या बनते हैं, दो ट्रायोस फॉस्फेट का फॉर्मेशन होता है या फिर थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। ये भी थ्री कार्बन वाला मॉलिक्यूल है। इसके बाद ये कन्वर्ट होता है दो मॉलिक्यूल फॉस्फोग्लिसरेट में और फिर ये कन्वर्ट होते हैं फॉस्फो इनोल पायरुवेट में और लास्ट में ये कन्वर्ट होते हैं कहाँ पर? पायरुविक एसिड के रूप में। यहाँ पर पायरुविक एसिड के फॉर्मेशन से पहले एक एडीपी मॉलिक्यूल दोबारा से एटीपी में कन्वर्ट होता है। तो यहाँ पर दो जगह क्या हो रहा है, एटीपी का फॉर्मेशन हो रहा है और एक जगह एनएडीपीएच का फॉर्मेशन हो रहा है। साथ ही यहाँ पर दो मॉलिक्यूल एटीपी के भी यूज़ हुए हैं। This conversion of BPGA to three phosphoglyceric acid is also an energy yielding process. This energy is trapped by the formation of ATP. तो यहाँ पर क्या फॉर्मेशन होता है? एटीपी फॉर्मेशन होता है। Another ATP is synthesized during the conversion of PEP to pyruvic acid. Pyruvic acid के फॉर्मेशन के दौरान भी दूसरा एटीपी मॉलिक्यूल क्या होता है, फॉर्म होता है यहाँ पर। Can you then calculate how many ATP molecule are directly synthesized in the pathway from one glucose molecule? एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल के फॉर्मेशन, सॉरी, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से इस पाथवे के अंदर कितने मॉलिक्यूल फॉर्म होते हैं? टू मॉलिक्यूल एटीपी के फॉर्म होते हैं। ठीक है। Pyruvic acid is the key product of the glycolysis. तो Glycolysis प्रोसेस का जो की प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है? वो पायरुविक एसिड होता है, which is metabolize fat for pyruvate. This depend on the cellular need. और सेल को कैसी नीड है इसकी, वो इस उसे उस रूप में यूज़ करते हैं। There are three major ways in which different cell handle pyruvic acid produced by glycolysis. There, these are lactic acid formation, alcoholic formation and aerobic respiration. Uh, fermentation takes place under anaerobic conditions uh, in many prokaryotes and uh, unicellular eukaryotes for the complete oxidation of glucose to CO2 and H2O. However, organisms uh, uh, adopt a Krebs cycle, which is also as aerobic respiration. This require O2 supply. Krebs cycle के अंदर क्या चाहिए होती है? ऑक्सीजन की सप्लाई चाहिए होती है। एनएरोबिक कंडीशंस में जो रेस्पिरेशन होता है उसे फर्मेंटेशन बोला जाता है। यहाँ पर कम्प्लीटली ऑक्सीडाइज हो जाता है ग्लूकोज मॉलिक्यूल किसमें, सी ओ टू और एच टू में, और किसी चीज़ का यहाँ पर फॉर्मेशन नहीं होता है, सिर्फ एनर्जी प्रोड्यूस होती है। ये कुछ बेसिक सी बातें हैं। आज का लेक्चर यहीं पर कंप्लीट होता है, इससे आगे हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.